इस पौधे पर हमने कलम एक महीने के पहले किया था और यह सीताफल का पौधा है। आप देख पा रहे हैं कि इसका जॉइंट यहाँ पॉलीथीन देखिए वाइट कलर की बांधी हुई है। यहाँ ज़ीरो माइक्रोन वाली पॉलीथीन हमने इस्तेमाल की है। हमारे पुराने वीडियोस में आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएंगी। फरवरी, मार्च, अप्रैल तक आप कलम कर सकते हैं सीताफल के पौधे पर। इसके बाद में इस पौधे के लिए अनुकूल वातावरण नहीं होने की वजह से हम इस पौधे पर कलम नहीं कर सकते, क्योंकि हम जो भी कलम कर रहे हैं यहाँ ओपन एटमॉस्फेयर में कर रहे हैं। यहाँ हमारे पास पॉली हाउस नहीं है। तो यहाँ बड़ा वाला पौधा था, हमने उसे काट दिया और उसके बाजू से नई शाखाएं निकल गई। तो ऐसी शाखा पर हमने अच्छे वाले क्वालिटी के सीताफल की कलम हमने फिट किया। और देखिए, हम 10-15 कलम करते हैं, उसमें से 6-7 कलम सक्सेस होती है। तो क्योंकि यहाँ सब ओपन एटमॉस्फेयर में होने की वजह से हम टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं कर पाते, पर हमारे पौधे घर पर तैयार हो जाते। तो आप भी अपने घर पर कलम कर सकते हैं। हमारे वीडियो में बहुत सारी जानकारी दी है, आप उन्हें देखें किस तरह से कलम करना चाहिए। तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे बहुत सारे वीडियोस। तो यहाँ देखिए सक्सेस हो चुका है यहाँ कलम और इसमें नए पत्ते भी निकल गए हैं। मूल पौधे की जो शाखाएं रहती है उसको आपको तोड़ते रहना है। जो हमने कलम किया है जॉइंट वाला पोर्शन, उसके नीचे की मूल पौधे की शाखा जो निकलती है, ओरिजिनल पौधा जिस पर हमने कलम किया है, तो उसे आपको तोड़ते रहना है। नहीं तो क्या होगा, ये जो कलम किया है यह पोर्शन सूख जाता है, क्योंकि ओरिजिनल पौधा जो जॉइंट वाला पोर्शन है उसके नीचे से बड़े स्पीडली ग्रो हो जाती है ब्रांचेस, और इस वजह से हम अक्सर बोलते हैं कि कलम वाला पौधा सूख गया। तो इसलिए जॉइंट वाले पोर्शन के नीचे से आपको मूल पौधे की नए अंकुर का आपको तोड़ते रहना है। ये ऐसा प्रोसेस आपको लगभग 4 से 5 महीने तक करना है, क्योंकि जब तक इसमें से नई ब्रांचेस बड़ी नहीं हो जाती तब तक। तो यहाँ छोटा सा प्रिकॉशन आपको ध्यान देना है।